हेलो दोस्तों, मैं जयकांत सैनी स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल BharatIQ में। हम डिस्कस करें Rajasthan Patrika Newspaper जयपुर एडिशन 6 और 7 जून। वीडियो के संबंध में कोई क्वेरी या डाउट्स हो तो आप मुझे लिख सकते हैं कमेंट बॉक्स में, या मुझे Telegram पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे पहले बात कर लेते हैं 7 जून 2021, यानी कि 7 जून को सेलिब्रेट किया जाता है दुनिया भर के अंदर वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे, यानी कि जो खाद्य सुरक्षा है उसको लेकर के दिन सेलिब्रेट किया जाता है। इस बार 2021 की थीम रखी गई है safe food now for a healthy tomorrow, यानी कि अगर आपका जो फूड है यानी खाना है वो आपका सुरक्षित होगा तो आपका जो आने वाला भविष्य, आने वाला कल है वो आपका बेहतर होगा। ये बात इस थीम के द्वारा बताई गई है। तो food safety is everyone's business, यानी कि हर व्यक्ति का हक होना चाहिए, हर व्यक्ति के पास एक अच्छा साफ़ सुथरा खाना मिलना चाहिए। आपको पता है कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के दौर में कितनी ज़्यादा किल्लत रही थी खाने को लेकर के, जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उनके अंदर, इवन कुछ डेवलप्ड कंट्रीज़ में भी इसका इशू आया था क्योंकि लोगों के पास रोज़गार नहीं रहे थे, फूड की इश्यूज़ आ गए थे, उनको खाने की सुरक्षा को लेकर इशू आ गए थे। तो ये सब बातें मतलब आगे इसके बारे में एक एडिटोरियल भी है, वहाँ भी हम डिस्कस करेंगे। तो इसको लेकर के एक ऑर्गेनाइजेशन है इंपॉर्टेंट, जिसको हम फाओ बोलते हैं शॉर्ट में, food and agriculture organisation of the UN, यानी कि यूएन की ऑर्गेनाइजेशन है। इसका हेडक्वार्टर मुझे बताइए कहाँ पर स्थित है फाओ का, इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे डब्ल्यू एच ओ भी इसमें पार्ट करता, पार्टिसिपेशन करता है, इसके अंदर ये लिया है इस बार। और ये है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, जो कि 17 गोल्स हैं। यहाँ पर भी फूड सिक्योरिटी की बात की जाती है। तो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं जो कि इसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। यहाँ बात कर रहे हैं 6 जून की न्यूज़ है, यानी कल की। तो कल ज़्यादा एडिटोरियल नहीं होते हैं तो मैं इसको कंबाइन करता हूँ मंडे के साथ में। तो यहाँ बात की जा रही है ट्विटर की, ट्विटर बनाम सरकार। आपको पता है काफ़ी ज़्यादा विवाद चला जब से जो नए IT guidelines लेके आई है भारत सरकार, 26 मई से इम्प्लीमेंट की है उन्होंने, तब से ये रस्साकसी चल रही है। ट्विटर, Facebook, जो व्हाट्सएप है, इसके बाद गूगल, इनके साथ रस्साकसी चल रही है भारत सरकार की। तो यहाँ ट्विटर के साथ में ये बात बताई गई है कि नए नियम नहीं माने तो नतीजे भुगतने होंगे, ये ऐसा बोला जा रहा है भारत सरकार के द्वारा ट्विटर को। तो यहाँ पर क्या मामले निकल के आए हैं, उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू साहब हैं, तो इनको ब्लू टिक, एक्चुअली क्या होता है ब्लू टिक, आप देखिए इस प्रकार का एक सिंबल होता है ब्लू टिक, जो फेमस पर्सनैलिटी होती हैं जिनके बहुत सारे फॉलोअर्स होते हैं, तो उनको ऐसा ब्लू टिक मिल जाता है। कभी आप देखिएगा ट्विटर पे जा करके। तो यहाँ पे किया क्या इन्होंने कि जो वाइस प्रेसिडेंट नायडू साहब हैं, इनका ब्लू टिक पहले हटाया इन्होंने और फिर इसको रिस्टोर कर दिया। ऐसे ही आरएसएस प्रमुख हैं भागवत साहब, इनका भी ब्लू टिक इन्होंने हटाया था और फिर इसको बहाल कर दिया।
तो यहाँ पे क्या तर्क दिए गए हैं कि नायडू का पर्सनल अकाउंट पिछले काफ़ी समय से इनएक्टिव था, इसलिए हमने इसको डीएक्टिवेट कर दिया, यानी कि मतलब सॉरी ये ब्लू टिक को हटा दिया क्योंकि ये इनका जो अकाउंट है वो काफ़ी समय से एक्टिव नहीं था। नायडू ने आखिरी ट्वीट 23 जुलाई 2020 को किया था, यानी कि तकरीबन एक वर्ष से ऊपर हो गया है। ये इनकी दलील है ट्विटर की। ब्लू टिक प्रतिष्ठित व्यक्तियों को मिलता है, ये मैं आपको बता चुका हूँ। तो ये तीन बात बताई गई हैं इसके बारे में। लेकिन ट्विटर से सवाल भी हैं कुछ, ये बोल रहे हैं कि इनएक्टिव होने से नायडू का ब्लू टिक फिर थोड़ी देर में कैसे रिस्टोर हो गया, यानी कि जब आप बता रहे हो कि उनका अकाउंट इनएक्टिव है तो आपने फिर से उसे कैसे रिस्टोर कर दिया, इसके पीछे क्या तथ्य हैं, क्या लॉजिक है। दूसरा, नेताओं के अकाउंट से ब्लू टिक हटाने का क्या सियासी संदेश है, मतलब क्या ये पॉलिटिकल मैसेज देना चाहते हो इसके थ्रू आप, ये जो आप नेताओं के ब्लू टिक हैं उनको हटा करके। तीसरा है, दिवंगत पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी और अभिनेता इरफान का ब्लू टिक ट्विटर अकाउंट अब तक कैसे सक्रिय है, यानी कि आपको पता होगा इरफान जो खान थे अभिनेता और प्रणब मुखर्जी साहब, इनकी मृत्यु हो चुकी है, लेकिन इसके बाद भी इनका ब्लू टिक कैसे काम कर रहा है, तो ये आप बताइए, सरकार पूछ रही है ट्विटर से। तो ये सारी की सारी चीज़ें चल रही हैं। यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि नाइजीरिया ने ब्लू प्रतिबंध लगा दिया, यानी कि बैन कर दिया है ट्विटर को। कारण, इसका कारण है कि नाइजीरिया के जो राष्ट्रपति हैं मोहम्मद बुखारी के एक ट्वीट को अपने स्वघोषित नियम के खिलाफ मानते हुए डिलीट कर दिया गया था। यानी कि एक ट्वीट किया था नाइजीरिया के प्रेसिडेंट ने, उसको ट्विटर ने डिलीट कर दिया अपने हिसाब से, यानी कि अपने रूल्स के अकॉर्डिंग उसे डिलीट कर दिया। तो उसके चलते वहाँ के राष्ट्रपति नाराज़ हैं और नाइजीरिया में ट्विटर पर प्रतिबंध लगा दिया है। अब यहाँ बात की जा रही है कू ऐप, जो कि भारत का एक ऐप है, जैसे कि टिकटॉक है, इसी प्रकार से भारत ने अपना एक ऐप डेवलप किया है कू। इसको लेकर के बताया जा रहा है कि इसकी संभावनाएं खोजी जा सकती हैं नाइजीरिया जैसे देशों में, जो कि अब इससे बाहर आ रहे हैं, ट्विटर जो एक सोशल प्लेटफॉर्म है इसके चलते। तो ये बात इस एडिटोरियल की तरह बताई गई है, तो पता होना चाहिए आपको ब्लू टिक ट्विटर की बात क्या क्या चल रही है इसके बारे में। ये एक जस्ट जनरल नॉलेज के लिए मैंने यहाँ पे आपको शेयर किया है, इतना कुछ खास एग्जाम के हिसाब से इसमें नहीं है। यहाँ बात की जा रही है माल्या की, तो माल्या की संपत्ति बेचेंगे बैंक, वो कैसे बेचेंगे? एक एक्ट है prevention of money laundering act, यानी कि मनी जो लॉन्ड्रिंग होती है उसको रोकने के लिए एक्ट बनाया गया है। बताइए ये एक्ट कब बनाया गया था, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए मुझे कमेंट करके। तो ये एक्ट रोकता है मनी लॉन्ड्रिंग को। तो इसमें अब क्या होगा कि प्रवर्तन निदेशालय है, यानी कि ईडी एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट, तो ये क्या करेगा, संपत्तियों को बैंकों को सौंप देगा, यानी कि जो माल्या की संपत्तियां हैं भारत के अंदर उनको ये निदेशालय बैंकों को सौंपेगा, जिसके तहत इसका लिक्विडाइजेशन लिक्विडाइजेशन किया जाएगा, यानी कि उनको सेल किया जाएगा, जो कि 9000 करोड़ रुपए का जो फ्रॉड किया है माल्या साहब ने, माल्या साहब नहीं, ऐसे माल्या ही बोलूँगा मैं। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि पंजाब नेशनल बैंक के मैनेजिंग डायरेक्टर हैं मल्लिकार्जुन राव ने बताया कि छप्पन सौ करोड़ रुपए के बकाया को वसूलने के लिए संपत्ति का सौदा हुआ, यानी कि जो उनकी एसेट्स हैं उनको सेल किया जाएगा जिससे कि कुछ पैसा वसूला जाएगा। ये बता रहे हैं छप्पन सौ रुपये जो उनके बकाया हैं पीएनबी के, उसकी बात यहाँ पर की जा रही है। वैक्सीन पासपोर्ट भेदभावपूर्ण है, ये बता रहे हैं कि एक चीज़ निकाल के लेके आ रहे थे, वैक्सीन पासपोर्ट बना आ, मतलब कि इशू करने की बात की जा रही थी। यहाँ पे जी सेवन देशों के स्वास्थ्य मंत्रियों की वर्चुअल बैठक में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री द्वारा, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री जो हमारे हैं डॉक्टर हर्षवर्धन, उन्होंने कहा है कि वैक्सीन पासपोर्ट को लेकर एक आपत्ति जताई है। उन्होंने क्या बोला है, ये बोल रहे थे कि जिनके वैक्सीन लगी होगी उनको ये पासपोर्ट इशू किया जाएगा कि आप रोम कर सकते हो, मतलब कि आप भारत से यूएसए जा सकते हो, यूएसए से किसी दूसरे देश में जा सकते हो, मतलब आप ट्रैवलिंग कर सकते हो। तो यहाँ पे ये बता रहे हैं कि विकासशील जो देश हैं, विकासशील देशों में वैक्सीनेशन का जो प्रतिशत है वो काफ़ी कम है। रीज़न है कि उनके पास रिसोर्सेज कम है, पॉपुलेशन ज़्यादा है, तो वो लोग वैक्सीनेशन नहीं कर पाए हैं इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन को। तो ये उनके लिए एक भेदभावपूर्ण रहेगा कि आप इस प्रकार से जो वैक्सीन पासपोर्ट इशू कर रहे हो, क्योंकि वो उन लोगों को इशू नहीं किए जाएंगे। क्यों? क्योंकि उनको वैक्सीन नहीं लग पाएगी। उसका रीज़न यही है कि हमारे पास इतने रिसोर्सेज नहीं है, पॉपुलेशन ज़्यादा है विकासशील देशों के पास, इसीलिए वैक्सीन पासपोर्ट को भेदभावपूर्ण बताया है डॉक्टर हर्षवर्धन साहब ने। तो ये इंपॉर्टेंट है, वैक्सीन पासपोर्ट आपको पता होना चाहिए इसका संबंध किससे है। तो ये कोविड नाइन्टीन के दौर में ये वैक्सीन पासपोर्ट जैसा कॉन्सेप्ट एक निकाल के लाया गया है। जी सेवन देशों की बात यहाँ पे की जा रही है। ये है एक ट्रांसजेंडर नाज को एम्प्रेस अर्थ का खिताब मिला है। तो ये हैं दिल्ली निवासी हैं, दिल्ली के रहने वाली हैं। यहाँ पे देख सकते हैं इनकी पिक्चर, ट्रांसजेंडर है ये नाज जोशी। इनको वर्चुअल प्रतियोगिता में इंटरनेशनल खिताब से नवाजा गया है एम्प्रेस अर्थ 2021-22। तो ये मिला है इनको खिताब एम्प्रेस अर्थ 2021-22 नाज जोशी को, जो कि ट्रांसजेंडर है दिल्ली की। यहाँ पे सीएम ने एक अनुप्रति कोचिंग योजना की शुरुआत की है Rajasthan के अंदर। जो कमज़ोर तबका है, आर्थिक रूप से कमज़ोर जो विद्यार्थी हैं, जो कोचिंग ले रहे हैं, कॉम्पिटिशन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए ये योजना लाई गई है, मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना। तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट हो जाती हैं इस प्रकार की चीज़ें, और ये एक वर्ष के लिए इस योजना का लाभ मिलेगा। यहाँ पे बात की जा रही है टी ट्वेंटी विश्व कप की। तो टी ट्वेंटी विश्व कप को लेकर के काफ़ी ज़्यादा संशय बना हुआ है, क्योंकि एक रिपोर्ट के मुताबिक बताया गया कि बीसीसीआई इसकी मेज़बानी करने के पक्ष में नहीं है, मतलब मूड में नहीं है, मेज़बानी के लिए हाथ खड़े कर दिए हैं बीसीसीआई ने। तो देखते हैं आगे आने वाले समय में क्या होगा टी ट्वेंटी विश्व कप को लेकर के। लेकिन जो आईपीएल के बकाया मैच हैं उनको लेकर के तैयारियाँ जारी हैं, तो हो सकता है ये अगस्त या सितंबर में ये मैचेस कराए जाएं यूएई के अंदर। तो ये बात ऐसी बताई जा रही है यहाँ पे। ये हैं बीसीसीआई के अध्यक्ष हैं ये सौरव गांगुली साहब, तो इनके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। यहाँ बात की जा रही है आतंकी फंडिंग की, यानी कि टेरर फंडिंग, और मैं आपको बता दूं कि मनी लॉन्ड्रिंग दोनों वर्ड हैं जो कि एफएटीएफ के अंतर्गत आते हैं, यानी कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। इसका हेडक्वार्टर पेरिस के अंदर है। तो ये डील करता है ऐसे मामलों को जहां पर कि मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस सामने आते हैं किसी देश के और टेरर फंडिंग को लेकर के मामले आते हैं। तो यहाँ पे बात की जा रही है पाकिस्तान की। तो आतंकी फंडिंग के मामले में निगरानी में रहेगा पाक, किसके? एफएटीएफ के जो सुपरविजन है, एफएटीएफ की जो आ, मतलब इनकी जो मॉनिटरिंग चलती है ऐसी एक्टिविटीज़ को लेकर के, तो वहाँ पर उनकी निगरानी में रहेगा ये। तो मनी लॉन्ड्रिंग आतंकी फंडिंग पर पेरिस स्थित फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की क्षेत्रीय सहयोगी एशिया पैसिफिक ग्रुप ने पाकिस्तान पाकिस्तान को निगरानी सूची में बरकरार रखा है। तो ऐसी बात इसके द्वारा बताई गई है। आपको पता होगा इसे ग्रे लिस्ट में डाल दिया गया था। यदि ग्रे लिस्ट में किसी को डाल दिया जाता है तो जो फॉरेन देशों से, जो फॉरेन कंट्री से फंडिंग आती है उस देश में, वो वहाँ पे आना रुक जाती है, कम हो जाती है। इस प्रकार की चीज़ें देखने को मिलती हैं। तो इम्पॉर्टेंट बॉडी है एफएटीएफ, इसके बारे में भी आपको आइडिया होना चाहिए। यहाँ पे बात की जा रही है एक डी डे, ये क्या है डी डे? डी डे की सतहत्तरवीं वर्षगांठ आज है, यानी कि जो द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था तो 6 जून 1944 को डी डे यानी द्वितीय विश्व युद्ध का सबसे बड़ा सैन्य अभियान शुरू हुआ था। तो उस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है 6 जून को। क्या है ये? सबसे बड़ा सैन्य अभियान शुरू हुआ था इस दिन यानी कि 6 जून को, तो इसको सेलिब्रेट किया जाता है डी डे के नाम से। तो ये जस्ट एक जीके के जीके आपकी इंक्रीज़ करने के लिए मैंने यहाँ पे डिस्कस किया है। इंपॉर्टेंट नहीं है, इतनी कोई खास नहीं है एग्जाम के लिए। ये है आज की न्यूज़ यानी कि 7 जून की, पेज नंबर 1 है, इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। ये आप देख सकते हैं क्या हुआ है। ग्रेटर नगर निगम है जयपुर के अंदर, शहरी सरकार में तख्ता पलट की तैयारी बताया गया है ये न्यूज़ के द्वारा। तो आधी रात को महापौर को निलंबित कर दिया गया है यहाँ पे, आप समझ सकते हैं, आधी रात को महापौर को निलंबित कर दिया है। महापौर का नाम है सौम्या गुर्जर, बीजेपी से, बीजेपी का बोर्ड है यहाँ पर। इनके साथ साथ 4 पार्षदों की भी सदस्यता को निलंबित कर दिया गया है। तो यहाँ पे क्या हुआ है कि इनके द्वारा कुछ अभद्रता की गई है। जो कमिश्नर होते हैं बोर्ड के अंदर, यहाँ पे जो ये जो निगम होता है, यहाँ पे कमिश्नर के साथ कुछ अभद्रता इनके द्वारा की गई है, जिसके चलते कि इनको निलंबित किया गया है। इनको हालांकि अभी मौका दिया जाएगा, इसकी जुडिशियल जांच की बात की जा रही है, तो देखने को मिलेगा आने वाले समय में क्या क्या चीज़ें निकल करके आती हैं यहाँ पे। तो इसमें बताया गया है कि इस प्रावधान के तहत दोषी माना है इनको। राज्य सरकार ने धारा उनतालीस एक घा ये बताया गया है कि दोषी माना है। सदस्य अपने कर्तव्यों के निर्वहन में अवचार का दोषी पाया गया है, निकृष्ट आचरण का दोषी सदस्य के रूप में अपने कर्तव्यों का पालन करने में असमर्थ रहा है। तो ये बातें बताई गई हैं। अच्छा, मुझे बताइए कि <clears throat> अभी हाल ही में यानी कि पिछले एक साल के अंदर जो मेयर चुनी गई हैं उसमें कितनी मेयर हैं Rajasthan के अंदर जो कि महिला मेयर हैं, उनके नाम मुझे कमेंट उसमें कमेंट करके बताइए। तो इनको अभी आप समझ सकते हैं इनकी सदस्यता को निलंबित कर दिया गया है। अब ये जो पोस्ट होती हैं, जो पॉलिटिकल पोस्ट होती हैं, तो इनको अपॉइंट तो किया नहीं जाता सरकार के द्वारा, जैसे कि आप I A S, I P S, R S देखते हैं। यहाँ पे ये क्या है कि इलेक्ट होके आते हैं और जिस पद पर आते हैं उसकी ये शपथ लेते हैं। जैसे कि मेयर बनी है तो उन्होंने मेयर की शपथ ली है, और जो पार्षद होते हैं वो पार्षद की शपथ यहाँ पे लेते हैं। तो पार्षदों की यहाँ पे सदस्यता को अभी क्या किया है, सस्पेंड किया है, यानी कि निलंबित किया है, और महापौर को निलंबित कर दिया है, यानी कि इनको भी सस्पेंड किया है, लेकिन अभी टर्मिनेट नहीं किया है। ये टर्मिनेट कब होंगे? जब ये जुडिशल जांच हो जाएगी या आगे फाइनल क्या डिसीजन निकल करके आती हैं, तब इनको टर्मिनेट किया जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। यहाँ आप देख सकते हैं ये एक्ट है जिसके तहत बताया गया है म्युनिसिपल मेंबर्स के बारे में। यहाँ पे ये ओथ लेते हैं, यानी कि शपथ लेने का काम करते हैं। फिर रेजिग्नेशन के बारे में बात की गई है और बात की गई है रिमूवल की, कि इनको हटाया कैसे जाएगा। तो अभी जो बात की गई है वो बात की गई है इस डी वाले पॉइंट में यहाँ पे, that he has been guilty of misconduct in discharge of his duties. तो ये पाए गए हैं मिसकंडक्ट किया है इनके द्वारा। Guilty of any disgraceful conduct, ये भी इसमें शामिल है। Become incapable of performing his duties as a member और otherwise abused in any manner his position as such member. तो ये बात बताई गई है यहाँ पे, इसका प्रोविजन है इनको रिमूव करने का। ये एक एक्ट के तहत इसमें प्रोविजन डाले गए हैं सारे के सारे, तो इस जिसके तहत ये डिसीजंस लिए जाते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आप ज़रूर देखिएगा अपने एंड से। और मुझे बताइए कि, अ, जो मेयर होती है उनको कैसे चुना जाता है, यदि आप मुझे बता सकते हो, सिंपल वे में बता सकते हो कि उनको कैसे, मतलब चुना कैसे जाता है उनको, वो मुझे बताइए। और इनको हटाया कैसे जाता है यदि आपको पता है तो वो भी मुझे बताइए कि इसका प्रोविज़न क्या है। जैसे कि आपको पता होगा, अ, प्रेसिडेंट को हटाने का प्रोसीजर है, पीएम को हटाने का, सीएम को हटाने का एक प्रोसीजर है, तो उसी प्रकार से मेयर को कैसे हटाया जाता है ये मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। यहाँ बात की जा रही है स्कूली शिक्षा की, जिसके अंदर पंजाब और केरल समेत पांच राज्यों के स्कूल को सर्वोच्च रैंकिंग मिली है। तो ये बात की जा रही है केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल साहब की। तो यहाँ पे 2019-21 के लिए राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के स्कूलों का परफॉर्मिंग ग्रेडिंग इंडेक्स जारी किया गया है। तो आप देख सकते हैं ये performing grading index grade I plus plus इसमें रखे गए हैं पंजाब, चंडीगढ़, तमिलनाडु, अंडमान निकोबार द्वीप समूह और केरल, यानी कि ये टॉप यहाँ पे ग्रेड है। उसके बाद ग्रेड आई प्लस इसमें है गुजरात, हरियाणा, महाराष्ट्र, एनसीटी दिल्ली, पुडुचेरी, Rajasthan, दादरा नगर हवेली। तो आप याद रखिएगा अपने राज्य के बारे में कि राज्य Rajasthan को मिला है ग्रेड आई प्लस और टॉप पर रहे यहाँ पे पंजाब और केरल राज्य। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाती है इस प्रकार की न्यूज़ जिनके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए।
ये है एक मशहूर कव्वाल सईद साबरी, इनका निधन हो गया है। तो मशहूर कव्वाल हैं उस्ताद सईद साबरी, जयपुर में हार्ट अटैक से इनका निधन हो गया। तो ये, ये फेमस पर्सनैलिटी हैं जिनके बारे में कुछ एक बेसिक आइडिया आपको होना चाहिए। पचासी साल की उम्र में इनका निधन हो गया हार्ट अटैक के द्वारा। ये मैं आपको बताया था कि 7 जून खाद्य सुरक्षा दिवस है, तो उसको लेकर के एक एडिटोरियल यहाँ पे डिस्कस किया गया है जिसमें बात की जा रही है फिलहाल मृग मरीचिका है भारत में खाद्य सुरक्षा। तो मृग मरीचिका बहुत ही इंपॉर्टेंट एक वर्ड है, इंग्लिश में भी पूछा जाता है, तो इसको बोलते हैं मिराज, इंग्लिश में बोलते हैं मिराज और हिंदी में बोलते हैं मृग मरीचिका, यानी कि ऑप्टिकल एक इल्यूजन, इसका मतलब होता है ऑप्टिकल इल्यूजन, इसको मृग मरीचिका बोलते हैं। तो भारत के अंदर खाद्य सुरक्षा एक्ट 2013 लाया गया जिसके तहत 80 करोड़ लोगों को इसमें जोड़ा गया है, जिनको आपको पता होगा कि ती-, दो रुपये किलो चावल, आई थिंक तीन रुपये किलो चावल और दो रुपये किलो गेहूं, एक रुपये किलो मोटा अनाज, इस प्रकार की व्यवस्था की गई है ताकि लोगों को फूड प्रोवाइड कराया जा सके, कोई भी इसकी एब्सेंस में भूखा ना मरे, इस प्रकार की व्यवस्था भारत के अंदर की गई है। इसके साथ साथ भारत एक कृषि प्रधान देश है, लेकिन फिर भी भारत की स्थिति आज में स्थिति में कोई खास सुधार नहीं है। मतलब लोगों के पास अभी भी फूड से फूड सिक्योरिटी को लेकर बहुत ज़्यादा मतलब जो, जो सिचुएशन है वो ख़राब है भारत के अंदर। तो ये चीज़ें देखने को मिलती हैं यहाँ पे। और खाद्य पदार्थों में मिलावट व दूषित भोजन की भी सिचुएशन देखने को मिलती है, यानी कि बहुत बड़े स्तर पर एडल्ट्रेशन की बात यहाँ पर निकल के आती है, यानी कि मिलावट निकल के आती है सामने खाद्य पदार्थों में, इनमें काफ़ी ज़्यादा मिलावट की जाती है क्योंकि मुनाफाखोरी के चलते, यानी कि बहुत ज़्यादा मुनाफा कमाया जाता है इनमें मिलावट करके, दूध में और ऐसे कई सारे प्रोडक्ट हैं जिनमें कि बहुत ज़्यादा मिलावट की जाती है जो कि बुरी तरीके से मानव स्वास्थ्य को हानि पहुंचाते हैं। तो उसी के चलते ये सारे के सारे यहाँ पर डिस्कशन है। ये बताया गया है कि दुनिया में प्रतिवर्ष 60 करोड़ लोग खाद्य जनित बीमारियों की चपेट में आते हैं। समझ सकते हैं बहुत बड़ा नंबर है 60 करोड़, जिनमें से 4 लाख से अधिक लोगों की मौत भी हो जाती है केवल इसकी वजह से कि मतलब जो फूड है वो उनको सेफ नहीं मिल पाता है, उसमें मिलावट देखने को मिलती है, इसके चलते इन लोगों की मौत हो जाती है। यहाँ पर अभी एक कंपनी है, विदेशी कंपनी है नेस्ले। नेस्ले ने कहा है कि उसके 60% से ज़्यादा पदार्थ सेहत की मान्य परिभाषा को पूरा नहीं करते हैं। मतलब कि जो उसके 60% ज़्यादा प्रोडक्ट हैं वो जो उसकी स्टैंडर्ड डेफिनेशन है उसको भी फॉलो नहीं करते हैं, मतलब कि ये हानिकारक हैं। जैसे कि हम बात करते हैं मैगी नूडल्स की बात करते हैं भारत के अंदर, तो कुछ साल पहले भारत में इसके नूडल्स का विरोध भी किया गया था सीसे की अधिकता के कारण, यानी कि लेड उसमें पाया गया था ज़्यादा मात्रा में, तो इसका विरोध भी किया गया था। तो इस प्रकार की चीज़ें देखने को मिलती हैं। तो फूड की जो फूड की क्वालिटी है उस पर भी ज़्यादा जोर देने की आवश्यकता है मौजूदा समय में। फूड सिक्योरिटी तो है ही है मुद्दा बड़ा, लेकिन वो सेफ, सेफ फूड भी होना चाहिए लोगों के लिए। तो इसको लेकर के भारत में एक बॉडी भी है, food safety and standard authority of India and standard authority of India है ये, फसाई जिसको बोला जाता है। तो इंपॉर्टेंट बॉडी है जो देखती है ये कहाँ पे मिलावट की जा रही है, किस प्रकार से फूड लाइसेंस जारी करने का काम भी यही बॉडी करती है भारत के अंदर। तो ये इंपॉर्टेंट बॉडी है, इसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए।
ये पेज नंबर सात पर बात की जा रही है डेल्टा वेरिएंट की। तो ये जो वेरिएंट है, वेरिएंट ऑफ कंसर्न भी इसको बोला गया है। इसकी सबसे पहली बार पता चला था तो भारत के अंदर इसका पता चला है और इसके बारे में बताया जा रहा है कि संक्रमण दर अल्फ़ा से 50% ज़्यादा है इस वाले वेरिएंट की। तो अल्फ़ा जो वेरिएंट है ये यूके का वेरिएंट है, लेकिन वेरिएंट है ये डेल्टा, ये भारत में पाया गया था। तो इसकी जो संक्रमण दर है 50% अधिक है अल्फ़ा से। तो यहाँ बताया गया है कि टीकाकरण के बाद भी संक्रमण के लिए B one six one seven two अधिक जिम्मेदार है, यानी कि ये इस बात की जा रही है डेल्टा वेरिएंट की। टीकाकरण के बाद भी काफ़ी सारे लोग इससे पॉजिटिव हो गए हैं, तो ये बात निकल के सामने आई है इस वेरिएंट के कारण। ये बात की जा रही है विषधारी टाइगर रिजर्व, तो इसको नया टाइगर रिजर्व बनाने की बात की जा रही है। ये टाइगर रिजर्व है आपका बूंदी के अंदर, तो चौथा टाइगर रिजर्व होगा ये Rajasthan के अंदर। Rajasthan के अंदर जब भी इसके फाइनल इसको अप्रूवल मिल जाएगा तो ये आपको पता होना चाहिए विषधारी टाइगर रिजर्व कहाँ पर स्थित है। तो ये स्थित है बूंदी के अंदर। इंपॉर्टेंट हो जाती है इस प्रकार की न्यूज़। ये है कई कंपनियों का चालू वित्त वर्ष में नुकसान हुआ है, इसका कारण क्या है? इस्पात उद्योग की बात की जा रही है। इस्पात उत्पादन प्रभावित हुआ है ऑक्सीजन की कमी के कारण, क्योंकि आपको पता होगा कि जो मोस्ट ऑफ ऑक्सीजन है, जो कोविड नाइन्टीन के सेकेंड वेव में ऑक्सीजन की डिमांड भारी रही थी, उसके चलते जो इंडस्ट्रियल ऑक्सीजन है उस पर रोक लगा दी गई थी, बैन कर दिया गया था उसको। तो ये सारे के सारे उद्योग बंद हो गए थे जो कि ऑक्सीजन के बेसिस पे ही चल रहे थे। तो इसमें बात की जा रही है मेजर स्टील इंडस्ट्री की, तो बहुत ज़्यादा प्रभावित हुआ है ये। लोगों ने यहाँ पे अपना जो इंडस्ट्री है उसको बंद कर दिया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे 50% योगदान है इस्पात क्षेत्र का घरेलू उत्पादन में, यानी कि भारत की ये बात की जा रही है। तो अब देखते हैं कैसे धीरे धीरे चीज़ें ओपन होती हैं और फिर से ऑक्सीजन की सप्लाई है, इंडस्ट्रियल सप्लाई है, उसको कैसे स्टार्ट किया जाता है, किस फेज़ में स्टार्ट किया जाता है, ये आने वाले समय में पता लगेगा। यहाँ बात की जा रही है आज से शुरू होगा इनकम टैक्स का नया ऑनलाइन पोर्टल, यानी कि इनकम टैक्स का जो पुराना पोर्टल था उसको बंद कर दिया गया है अभी। और आपको पता होगा एक से छः जून तक ये जो पोर्टल है इनकम टैक्स का उसने काम नहीं किया था, तो 7 जून से इनके नए पोर्टल ने काम करना स्टार्ट कर दिया है। तो अब जब भी कभी आपको अपनी रिटर्न फाइल करनी हो तो आप वहाँ पर जाकर रिटर्न फाइल कर सकते हैं। ये बात की जा रही है नासा के बारे में, तो मून मिशन में भारतवंशी एक हैं सुभाषिनी, तो इनकी अहम भूमिका रहेगी सुभाषिनी जी की। तो बात की जा रही है इनका संबंध है भारत के कोयम्बटूर से, मैकेनिकल इंजीनियर हैं, इनका नाम है सुभाषिनी अय्यर, तो नाम जरूर याद रखिएगा। तो ये इंपॉर्टेंट नासा के मिशन है उनमें इनकी अहम भूमिका रहेगी, तो भारतवंशी हैं इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, तो इनका नाम जरूर याद रखिएगा, सुभाषिनी अय्यर, इनका संबंध कोयम्बटूर जिले से है। यहाँ बात की गई है इंपॉर्टेंट स्टडी है, तो ताज़ा पानी की झीलों में तेज़ी से घट रहा है ऑक्सीजन का स्तर, ये बात बोली गई है नई स्टडी के अंदर। ये बता रहे हैं कि समुद्री जो एरिया है वहाँ पर ऑक्सीजन का स्तर सही है, लेकिन जो फ्रेश वाटर लेक है वहाँ पर ऑक्सीजन का स्तर घट रहा है। इन्होंने ऐसा बताया कि जो टेम्परेचर का लेवल बढ़ रहा है उसके कारण जो सरफेस वाटर है उसका, तो सरफेस वाटर पर टेम्परेचर हाई होने से वहाँ पे क्या हो रहा है, वहाँ पे जो पोषक तत्व हैं, पोषक तत्व वहाँ पे ज़्यादा पैदा हो रहे हैं और क्या हो रहा है, ज़्यादातर पोषक तत्वों में प्रदूषित झीलों में पाए जा रहे हैं। ये सतह पर ऑक्सीजन के स्तर में वृद्धि हुई है क्योंकि पानी का बढ़ता तापमान, यानी कि बताया जा रहा है कि जो तापमान बढ़ रहा है उसके कारण सतह पर ऑक्सीजन बढ़ गई है, लेकिन इसके अंदर ऑक्सीजन कम हो गई है फ्रेश वाटर के। तो ऑक्सीजन बढ़ने के कारण यहाँ पे कई सारी मात्रा में शैवाल और एल्गी ने जन्म ले लिया है, जिसके कारण आपको पता है जब ये झीलें इस प्रकार से बढ़ जाएंगी एल्गी शैवाल से, तो नीचे फिर ऑक्सीजन नहीं जाएगी और इसी की वजह से साइनोबैक्टीरिया हानिकारक शैवालों को उगने में मदद करता है। यानी कि ये बता रहे हैं कि एक बैक्टीरिया होता है, यहाँ पे ज़्यादा तेज़ टेम्परेचर ज़्यादा हो गया है, इसके कारण ऑक्सीजन यहाँ पे काफ़ी है, सतही जो एरिया है इस झील का, फ्रेश वाटर लेक की बात जो की जा रही है, और साइनोबैक्टीरिया जो है तो वहाँ पर जो जो प्रदूषित जो हानिकारक शैवाल है उनको उगने में मदद कर रहा है, जिसके चलते यहाँ पे काफ़ी सारे शैवाल उग गए हैं और नीचे वाला जो पानी है यहाँ पे ऑक्सीजन की कमी हो गई है। तो ये बात इस स्टडी के अंदर बताया गया है कि समुद्री एरिया जो है वहाँ पर ऑक्सीजन की मात्रा ठीक है, लेकिन जो फ्रेश वाटर लेक है वहाँ पर ऑक्सीजन की मात्रा का स्तर घट रहा है तेज़ी से, ये बात बोली गई है इस स्टडी के द्वारा। यहाँ पे बात की जा रही है पूर्व नौकरशाहों ने लक्षद्वीप पर पीएम को लिखी है चिट्ठी। तो लक्षद्वीप के अंदर क्या है कि यहाँ पे प्रशासक हैं जिनके द्वारा एक तानाशाही रवैया अपनाया गया है, जो कि बहुत ही हार्श डिसीजन ले रहे हैं वहाँ पे, तो उनके खिलाफ इस प्रकार की चीज़ें की जा रही हैं, उनको हटाने की बात की जा रही है। पीएम से ये आग्रह की जा, किया जा रहा है कि ऐसे तानाशाह को वहाँ से हटाया जाना चाहिए। लक्षद्वीप एक इम्पॉर्टेंट यूनियन टेरिटरी है, तो ये आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। मुझे बताइए वहाँ के एडमिनिस्ट्रेटर का नाम क्या है, मैं पहले आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ इस न्यूज़ को। तो मुझे आशा है कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रा से लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ताकि और भी लोग वीडियो का फ़ायदा उठा सकें। आप मुझे अपने सुझाव कमेंट में भेज सकते हैं या मुझे ईमेल भी कर सकते हैं। इसी के साथ धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।